So hey there, I am Shivay and you are on sasta explainer. दोस्तों मूवी को स्टार्ट करने से पहले हम आपको बता दें कि यदि आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल sasta explainer को यूट्यूब पर सर्च करके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि वहां पर हम इससे भी तगड़ी तगड़ी मूवीज को एक्सप्लेन करते हैं। तो मूवी स्टार्ट होती है और हमें एक फैमिली दिखाई जाती है जो कि एक कार में बैठ करके कहीं पर जा रही होती है। आगे हमें बताया जाता है कि उस फैमिली के लीडर का नाम हनीफ है, जो कि अपनी फैमिली को एक ऑर्फनेज में ले जा रहा था। एक्चुअल में वो भी बचपन में एक ऑर्फनेज हुआ करता था, पर कुछ समय के बाद जब वो बड़ा हुआ तो उसकी शादी हो गई और अब उसे वापस ऑर्फनेज में बुलाया गया है, क्योंकि उस ऑर्फनेज के जो ओनर है उनकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब है और इसीलिए वो उन्हें देखने के लिए वहां पर जा रहा है। पर रास्ते में उसे अपनी कार रोकनी पड़ी क्योंकि वो देखता है रोड के बीचों बीच में एक हिरन मरा हुआ पड़ा है, पर वो लोग इस बात को इग्नोर करके वहां से चले जाते हैं। पर उनके जाने के बाद हम देखते हैं कि रोड की दूसरी साइड पर एक बच्ची पड़ी होती है जिसकी शायद डेथ हो चुकी है। दूसरी तरफ हम इन्हें देखते हैं जो कि कुछ देर के बाद उस ऑर्फनेज में पहुंच जाते हैं, जहाँ पर इनके अलावा इनके ही बचपन के बहुत सारे फ्रेंड्स यहाँ पर आए हुए थे, जहाँ पर सभी के सभी लोग उस ओनर की तबीयत का हाल चाल लेने आए। खैर यहाँ पर हमें दिखाया जाते हैं दो और लोग जो कि उसी ऑर्फनेज में काम करते हैं। एक्चुअल में ये दोनों भी हनीफ और उसके ही दोस्तों के साथ यहाँ पर बचपन में रहा करते थे, पर इन सभी को किसी न किसी ने अडॉप्ट कर लिया और इनकी लाइफ बहुत अच्छी हो गई। पर ये दो ही ऐसे बचे जिन्हें कभी भी किसी ने अडॉप्ट नहीं किया और इन्हें अपना पूरा जीवन इसी ऑर्फनेज में बिताना पड़ा। खैर उन्हीं में से एक जो लड़की थी इसका नाम रानी है दोस्तों, ये इन सभी लोगों को इनके इनके रूम में छोड़ दिया है और यहाँ पर सभी लोग बहुत ज्यादा खुश थे क्योंकि वो अपनी फैमिली के साथ अपने बचपन के फ्रेंड से मिल रहे थे। इसी बीच हनीफ का एक बेटा हकी एक रूम के पास आकर रुकता है और वहाँ के डोर को ओपन करता इससे पहले ही वहाँ पर रानी आ जाती है, जो कि उसे इस डोर को ओपन ना करने की सलाह देती है और उसे बताती है कि काफी सालों पहले इस ऑर्फनेज में एक केयर टेकर हुआ करती थी, जिसके साथ पता नहीं क्या था, पर वो एक बच्ची को बहुत कहा करती थी कि इसके ऊपर साया है, इसके ऊपर साया है, और वो अक्सर उस बच्ची को ठीक करने की कोशिश किया करती थी। पर एक दिन वो बच्ची पता नहीं कहाँ गायब हो गई और उसके बाद से वो कभी नहीं मिली। और उसके जाते ही यहाँ पर हम देखते हैं केयर टेकर की कंडीशन बहुत ज्यादा बिगड़ जाती है। वो बहुत ही अजीबोगरीब हरकतें करने लगती हैं, जिस वजह से उन्हें इसी रूम में बंद करना पड़ा। पर जब उन्हें बंद किया जाता है वो अपना सर बहुत जोर जोर से दरवाजे पर मारने लगती हैं और जैसे ही लोग आकर के उन्हें बचा पाते इससे पहले ही ज्यादा ब्लड निकलने की वजह से उनकी डेथ हो गई और उसके बाद से ही इस डोर को हमेशा के लिए बंद कर दिया गया है। इस बात से हकी काफी ज्यादा डर जाता है तो वो सीधा अपने डैड हनीफ के पास जाता है और उन्हें ये सारी बात बताता है, जिस पर उसके डैड भी एग्री करते हैं और उसे उस केयर टेकर की और उसके साथ साथ उस बच्ची की भी फोटो दिखाता है। कुछ देर के बाद जब हनीफ अपनी कार चेक करने के लिए गया तो उसने नोटिस किया कि उसकी कार पर ब्लड लगा है और एक कपड़े का टुकड़ा लगा है। तब उसे रियलाइज होता है कि रास्ते में जहाँ पर हिरन मरा पड़ा था शायद उसने हिरन को नहीं बल्कि किसी और को ठोक दिया था। जिसके बाद वो अपनी कार लेकर के वापस उसी लोकेशन पे जाता है और अपने साथ अपने एक फ्रेंड को भी ले जाता है। यहाँ पहुंच करके उन्हें हिरन तो दिखता है, परंतु इसके साथ साथ रोड के दूसरी साइड पर उन्हें वो बॉडी भी दिख जाती है। और न सिर्फ ये दोनों ही थे यहाँ पर, इसके साथ साथ एक बस भी थी। जब वो लोग उस बस के अंदर जाकर चेक करते हैं तो उस बस के अंदर बहुत सारे बच्चे थे जिनके चेहरों को बहुत बुरी तरह से खराब किया गया था।
देखने में साफ साफ पता चल रहा था कि ये कोई एक्सीडेंट नहीं है, बल्कि जानबूझ करके इनके चेहरों को खराब किया गया है। जिसके बाद वो लोग जल्दी से पुलिस को कॉल करने की कोशिश करते हैं, पर उनके फोन में कोई भी नेटवर्क नहीं आ रहा था, जिस वजह से वो काफी परेशान हो गए और वो डिसाइड करते हैं कि वो उस बच्ची को हॉस्पिटल ले जाएंगे। पर हॉस्पिटल वहां से काफी ज्यादा दूर था और ऑर्फनेज वहां से काफी पास था, तो उन्होंने अपना डिसीजन चेंज किया और वो कहते हैं कि हम इस बच्ची को ऑर्फनेज ले चलते हैं, वहां पर इसका इलाज जल्दी हो पाएगा। जिसके बाद वो उस बच्ची को अपनी गाड़ी में लेकर सीधा ऑर्फनेज पहुंचते हैं। यहाँ पर ऑर्फनेज में उनका ही एक फ्रेंड उन्हें देख लेता है, जो कि उनसे पूछता है कि तुम लोग इतनी रात में कहाँ गए थे। जिसके बाद वो उनकी गाड़ी में उस बच्ची की डेड बॉडी भी देख लेता है, जिससे वो काफी घबरा जाता है और उनसे सारी बात पूछता है, जिस पर वो लोग भी उन्हें सारी बात बता देते हैं। और फिर वो डिसाइड करता है कि वो अकेले ही उस लोकेशन पर जाएगा और वहां जाकर चेक करेगा कि आखिर वहां पर हो क्या रहा है। यहाँ पर ये लोग ऑर्फनेज में ही रुक जाते हैं। दूसरी तरफ वो बंदा अकेले ही इस लोकेशन की तरफ निकल जाता है। कुछ देर के बाद वो उस लोकेशन पर पहुंच भी गया, पर जब वो बस के अंदर जाता है तो वो देखता है कि बस के अंदर बच्चे मरे हुए नहीं, बल्कि वो तो एक दूसरी डायरेक्शन की तरफ मुंह करके खड़े हुए हैं। और ये सीन उसे काफी ज्यादा हॉरर लग रहा था, जिस वजह से वो बहुत डर जाता है और उनसे कुछ कहे या उनसे कुछ बोले बिना ही वहां से बाहर आने की कोशिश करता है। परंतु वो नोटिस करता है कि जो बस का दरवाजा था वो काफी टाइटली लॉक हो गया है, जो कि खुलने का नाम ही नहीं ले रहा। और यहाँ पर बाहर ब्लैक ड्रेस में कोई लेडी है जो कि उसे घूरे जा रही है। इतने में ही उस बंदे का पैर कुछ ऐसी चीजों पर पड़ता है जिससे बहुत सारे इंसेक्ट निकलने लगते हैं और वो सभी के सभी इंसेक्ट उसकी बॉडी के अंदर चले जाते हैं और ऐसे करते करते उसकी वहीं पर तड़प तड़प करके मौत हो जाती है। यहाँ पर दूसरी तरफ हम ऑर्फनेज में एक लड़की को देखते हैं जो कि एक नाइफ को पकड़ करके अपने एप्पल को काटने जा रही थी, पर तभी उसकी नजर शीशे में पड़ती है और वो शीशे में नोटिस करती है कि उसका फैट काफी ज्यादा बढ़ गया है, जिस वजह से वो एक नाइफ की हेल्प से अपने नेक के पास के फैट को काटने लगती है। और दूसरी तरफ हमें एक और लड़की दिखाई जाती है जो कि अपने रूम में सो रही होती है, पर उसके ऊपर कुछ वॉर्म्स आकर गिरते हैं जो कि उसकी बॉडी में चले जाते हैं। इस बात से उसे काफी ज्यादा दर्द होता है। दूसरी तरफ हमें एक बंदा दिखाया जाता है जो कि उस फैट काटने वाली लड़की के पास पहुंचता है। एक्चुअल में ये उसका हस्बैंड है और अपने हस्बैंड को अपने सामने देख करके वो लड़की काफी ज्यादा जोर जोर से रोने लगती है कि उसने अपने साथ क्या कर लिया। दोस्तों यहाँ पर हमें समझ में आता है कि ये लड़की अभी तक पोजेस थी और पोजेस होने की वजह से ही उसने अपनी हालत ऐसी कर ली है और अब उसे काफी ज्यादा दर्द हो रहा है। और इतने में ही वो लेडी भी वहाँ पर आ जाती है जिसके अंदर वॉर्म्स चले गए थे और यहाँ पर वो काफी तड़प रही थी और उसे खून की उल्टियां होने लगती हैं, जिसमें वो वॉर्म्स भी बाहर निकल रहे थे, पर सभी नहीं, कुछ ही वॉर्म्स। जो बचे वॉर्म्स थे वो उसकी बॉडी में रेंग रहे थे, जिससे उसे काफी दर्द हो रहा था और वो अपने शरीर को चीरने फाड़ने लगती है, लेकिन वो वॉर्म्स तो शरीर से बाहर निकलने का नाम ही नहीं ले रहे थे। जिसके बाद इन दोनों को हनीफ की कार में बिठा करके इन्हें हॉस्पिटल की तरफ ले जाया जाता है। पर ये लोग नोटिस करते हैं कि इनकी कार काफी देर तक चलती ही जा रही है, चलती ही जा रही है, पर ये लोग हॉस्पिटल पहुंच ही नहीं पा रहे हैं, बल्कि घूम फिर करके वापस ऑर्फनेज के पास ही आ जाते हैं। ये चीज अपने साथ होता हुआ देख करके हनीफ काफी ज्यादा डर जाता है और वो अपनी वाइफ को बताता है कि जो केयर टेकर थी जिसकी डेथ हो गई, एक्चुअल में वो बिल्कुल भी अच्छी लेडी नहीं थी। वो बच्चों पर बहुत टॉर्चर करती थी और उसका टॉर्चर करने का बस एक ही रीजन था, वो था black magic. एक्चुअल में वो black magic किया करती थी और इसी वजह से उसने ऑर्फनेज के तीन बच्चों का सेक्रीफाइस भी दे दिया था।
और उसी से बचने के लिए मैं और मेरे दो फ्रेंड्स वहाँ से भाग गए थे। दोस्तों, इनमें से एक फ्रेंड की डेथ तो उसी बस में हो गई है, बाकी के ये दोनों बचे हैं। लेकिन जब हम दोनों वहाँ से भाग रहे थे तो हमारा रास्ता ठीक इसी तरह से लूप में बदल गया था। हम लोग चाहे कितना भी दूर भाग लें, पर घूम फिर करके हम ऑर्फनेज के पास ही पहुँच जा रहे थे, जिस पर हमारे ऑर्फनेज के ओनर ने हमसे कहा कि इस केयर टेकर को उस रूम में बंद कर दो, और इसी वजह से हम लोगों ने उस केयर टेकर को उस रूम में बंद किया था, और जिस वजह से उसने दरवाजे पर सर पीट पीट करके अपनी ही जान दे दी, और तभी हम लोगों को उसी रूम के अंदर उसकी बॉडी को दफन करना पड़ा। खैर, यहाँ पर ये सब कुछ बता रहा होता है। दूसरी तरफ़ हम देखते हैं हनीफ के बेटे को, जो कि एक स्टेपलर से अपने ही होठों को सिल देता है, और दूसरी तरफ़ हनीफ का दूसरा बेटा, जो कि एक टीवी में एक वीडियो गेम खेल रहा था, पर तभी अचानक से उसकी टीवी स्क्रीन चेंज हो जाती है और एक बहुत ही क्रीपी सी लेडी उसकी टीवी में आ जाती है और वहाँ से बाहर निकलने लगती है। उसे देख करके वो काफ़ी डरता है और सीधा अपने बड़े भाई के पास जाता है। पर यहाँ पर उसका बड़ा भाई जो कि ऑलरेडी पॉजेस्ड है तो वो उसे ही शूट करने लगता है। पर यहाँ पर जो गन थी, वो ज़्यादा इफ़ेक्टिव वाली नहीं थी। मीन्स उससे सिर्फ़ रैट्स को शूट किया जाता था, जिस वजह से वो बच जाता है और इतने में ही उनके पेरेंट्स भी वापस ऑर्फनेज में आ जाते हैं, क्योंकि वो अपने बच्चों को लेकर के काफ़ी ज़्यादा टेंशन में थे। पर यहाँ पर वही हुआ जिस बात का डर था, क्योंकि उन्हें उनके बेटे मिल ही नहीं रहे थे। इतने में ही ढूंढते ढूंढते जो उनकी मॉम है, वो ओनर के रूम में पहुँच जाती है और उसके बेड के नीचे देखने पर उन्हें एक बॉक्स मिलता है। बॉक्स को जब खोला गया तो उसके अंदर कई सारी लड़कियों की फोटोग्राफ्स थी और जिसे देख करके समझ में आ रहा था कि एक्चुअल में ये ओनर ही अच्छा आदमी नहीं है। मतलब ये ही उन लड़कियों के साथ गलत किया करता था और एक्चुअल में जो केयर टेकर थी, वो तो बस उन लड़कियों को इससे बचा रही थी। और एक्चुअल में उस ओनर ने ही उस केयर टेकर के बारे में फालतू की अफवाह फैलाई थी ताकि बच्चे उसे ही मार दें। खैर, अब सब कुछ डिस्क्लोज हो चुका है, पर अभी भी इन्हें ये समझ नहीं आ रहा कि केयर टेकर तो बीमार पड़ा है तो एक्चुअल में ये सब कुछ कर कौन रहा है, जिस पर उनका शक जाता है शायद रानी कर रही होगी, क्योंकि रानी ओनर के काफ़ी करीब है और हो सकता है उसके कहने पर ही ये सब कुछ कर रही हो। पर जब रानी से पूछा गया तो वो सब कुछ सच सच बता दिए कि वो भी ऐसा कुछ नहीं कर रही। इतने में ही उन्हें वो लड़की मिल जाती है, जो कि आपने मूवी के स्टार्टिंग में देखी थी दोस्तों। एक्चुअल में उसकी डेथ नहीं हुई थी, वो बस बेहोश हुई थी और यहाँ आकर के वो सब कुछ सच सच बताती है कि आज सुबह उनकी बस पिकनिक पर जा रही थी और एक्चुअल में ये बस इसी ऑर्फनेज की है और ये सब बच्चे ऑर्फनेज के ही थे। ये सभी लोग एक पिकनिक में जा रहे थे, पर तभी अचानक से इनकी बस रुक जाती है और उसके अंदर कोई ब्लैक ड्रेस में एक लेडी आती है जो कि कुछ स्पेल पढ़ने लगती है, जिस वजह से सभी बच्चे पॉजिटिव होकर के अपने आप को ही मारने पीटने लगते हैं। बस मैं ही उनमें से एक थी जो कि बच गई थी, क्योंकि उस लेडी के स्पेल्स मैं सुन ही नहीं पाई। मेरे कानों में हेडफोन लगा हुआ था, लेकिन जैसे ही मैं ये देखती हूँ, मैं वहाँ से बहुत जोरों से भागती हूँ और रास्ते में हनीफ की कार ने मुझे टक्कर मार दी, जिस वजह से मैं बेहोश हो गई। तो दोस्तों, जो स्टार्टिंग में हनीफ ने कार रोकी थी ना, वो इसी एक्सीडेंट की वजह से रोकी थी, पर उसे पता ही नहीं चल पाया, उसे लगा शायद उसने हिरन को ही किया है। इतने में ही उनके दोनों बेटे भी आ गए और फाइनली वो सभी लोग वहाँ से निकलते, इससे पहले ही उस ब्लैक ड्रेस में वो लेडी आ जाती है। और यहाँ पर हमें पता चलता है कि ये कोई और नहीं, बल्कि वही बच्ची है जो कि बहुत सालों पहले यहाँ से मिसिंग हो गई थी और वो अपने ब्लैक मैजिक के हेल्प से हनीफ का गला दबाने लगती है और उसने उसकी वाइफ नादिया को भी प्रोसेस कर लिया था, जिसके बाद नादिया भी हनीफ को मारने की कोशिश करती है, पर रानी किसी तरह से उसे रोक लेती है।
और यहाँ पर हमें पता चलता है कि ये बच्ची कोई और नहीं बल्कि उसी केयर टेकर की बच्ची है, जिसके बाद वो वहाँ के सभी लोगों को बहुत ज्यादा दर्द देने लगती है अलग अलग तरीकों से, वो भी अपने black magic की हेल्प से। यहाँ पर मौजूद बाकी के सभी लोग उस लेडी से बोलते हैं कि उस केयर टेकर की तो डेथ हो गई, वो भी इस ओनर की वजह से, पर तुम हम लोगों को क्यों टॉर्चर कर रही हो? जिस पर वो बोलती है कि हनीफ ने इनका पूरा साथ दिया और तुम लोग भी यहीं पर थे, लेकिन तुम लोगों ने कुछ भी नहीं किया, इसलिए तुम सभी को सजा मिलेगी और मैंने उन बच्चों को भी इसीलिए मारा है ताकि वो लोग इस ओनर का शिकार ना हो सके, वरना ऐसी गंदी जिंदगी से तो मौत ही अच्छा था। इतने में ही हनीफ का एक बेटा उसे चाकू से स्टैब कर देता है और अच्छा मौका देख करके उसकी वाइफ उसकी गर्दन को ही उसकी बॉडी से अलग कर देती है। पर अगले सीन में हम क्या देखते हैं, वो लेडी वापस अपने सर को जोड़ लेती है, लेकिन इतने में ही वो लोग पास में रखी हुई कैंडल से उसे जला देते हैं, जिसे उस लड़की ने ही वहां पर रखा था ताकि वो कोई रिचुअल कर सके, पर वो रिचुअल उस पर ही भारी पड़ जाता है और उस आग की वजह से वो वहीं पर जल जाती है। जिसके बाद वो सभी लोग वहां से बाहर निकलते हैं, पर वो उस ओनर को नहीं निकालते क्योंकि वो लोग उसकी गलती की उसे सजा देना चाहते थे। जिसके बाद फाइनली मूवी का सब कुछ अच्छे से एंड हो जाता है और मूवी के एंडिंग में हम देखते हैं कि हनीफ की वाइफ उनके बच्चों को स्कूल में छोड़ने आई है, पर इसी बीच उसकी नजर पड़ती है उसके शीशे पर, जिसमें उसे उसी ब्लैक ड्रेस वाली लेडी की शैडो दिखती है, जिसे देख करके वो काफी डर जाती है और कार से बाहर निकल करके उसे देखने की कोशिश करती है, पर बाहर निकल करके उसे कुछ भी नहीं दिखा। खैर इसके साथ ही ये मूवी यहीं पर एंड हो गई। मूवी आपको कैसी लगी हमें नीचे comment करके जरूर बताना। ऐसी ही और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग तगड़ी मूवीज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यदि आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को यूट्यूब पर सर्च करके सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि वहां पर हम इससे भी जल्दी जल्दी और इससे भी अच्छी अच्छी मूवीज अपलोड कर देते हैं। मुझसे बात वगैरह करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। मिलते हैं किसी ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, signing off.